जय हिंद दोस्तों, नमस्कार। Welcome to the education channel. Today is September 22nd and we are going to cover important current affairs and analysis for today's. साथियों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो पहली न्यूज़ है वो रिलेटेड है जो एग्रीकल्चरल जो बिल्स आए हैं तीन, उनसे रिलेटेड। एक वीडियो मैंने बनाया है दो दिन पहले, वो चैनल पे भी डाला है, वो रिलेटेड है एग्रीकल्चरल बिल से रिलेटेड। आप उस वीडियो को देखेंगे तो आपको पूरी जानकारी एग्रीकल्चर बिल से रिलेटेड सारी आपको प्राप्त होगी। क्या है ये तीन एग्रीकल्चर बिल्स, क्यों हो रहा है इसका विरोध, everything I have mention in that. क्यों क्यों आप उस वीडियो को देखना ज़रूरी है? क्योंकि इसलिए ज़रूरी है कि आग, आने वाले कुछ दिनों तक लगातार एग्रीकल्चरल बिल्स पे ही डिबेट होना है, बहस होना है, और अगर आपको Current affairs में अप टू डेट रहना है तो आप उन तीनों वीडियो को देखिए, समझिए या तीनों बिल्स को स्टडी करिए। शुरू करते हैं आज का Current affairs. जो पहली दोनों न्यूज़ है वो एग्रीकल्चर बिल से रिलेटेड है। जो मेंबर्स हैं राज्यसभा के, एमपीज़ हैं, वो धरने पे बैठे हुए हैं। किसके खिलाफ में? एग्रीकल्चर बिल्स के खिलाफ में। कहाँ आपको कैसे है, क्यों है एग्रीकल्चर बिल, वो मैंने मेरा वीडियो आप देखिए, आपको मालूम चलेगा। या आप अगर पहले से जानते हैं तो वेल एंड गुड। दूसरा है जो गवर्नमेंट ने मिनिमम सपोर्ट प्राइस बढ़ा दिया है। किसका बढ़ा दिया? गेहूं का, वीट का 2.6% हाइक कर दिया है। क्या है एमएसपी, ये मैंने वीडियो मेंशन किया है, वो आप उसको देख के समझ सकते हैं। सो, ये मैं आपको बता दूं कि नेक्स्ट फ्यू डेज तक ये पूरा टॉपिक एमएसपी क्या है, एग्रीकल्चर बिल्स क्या है, फार्म एग्रीमेंट बिल क्या है, वो सभी न्यूज़ में रहने वाले हैं। तो डिटेल में हम बात नहीं करेंगे क्योंकि वो छोटा सा वीडियो है, आप एक बार उसको स्टडी कर लीजिए, then you will be able to understand क्या क्या न्यूज़ है। So we will not waste our time, हम अपना टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। uh, इसीलिए बहुत ज़रूरी है कि हम uh, जो बेसिक जो नॉलेज है उसको प्राप्त करें, क्योंकि नेक्स्ट न्यूज़ होती है उसी का फॉलोअप होता है। Now let's see क्या है हमारे पास है। आ, ये है अगेन एग्रीकल्चरल बिल से ही कहीं ना कहीं रिलेटेड है। एडिटोरियल भी क्या है एडिटोरियल में? एडिटोरियल में सिंपल ये है कि जो पार्लियामेंट में जिस तरीके से जिस तरीके से राज्यसभा में हुआ कि राज्यसभा में रकस क्रिएट किया गया, उस पर ऑथर ने कहा है कि that is not right. दूसरा वो ये कह रहे हैं कि जो बिल था, तीनों बिल थे, कॉन्स्टिट्यूशनल और प्रैक्टिकल ग्राउंड पे उनको चैलेंज किया गया था और व्यू पॉइंट पे चैलेंज किया गया था, और रूल ऑफ प्रोसीजर ये कहता है कि उस पर वोटिंग होना चाहिए था। हुआ ये था कि वॉइस वोट के साथ उसको पास कर पास कर दिया गया, उस पर स्प्लिट ऑफ वोट्स नहीं हुआ, उस पर स्प्लिटिंग नहीं की गई वोट्स की। तो राइटर का ये कहना है कि चूंकि वहाँ पे अगर मेंबर्स ने डिमांड किया था और ये रूल है कि अगर एक भी मेंबर अगर वोटिंग का डिमांड करता है तो उसमें स्प्लिट ऑफ वोट्स किया जाना चाहिए था, क्योंकि उसमें क्वेश्चंस कॉन्स्टिट्यूशनल और प्रैक्टिकल ग्राउंड के क्वेश्चन रेस किए गए थे। एक्सप्लेनेशन क्या दिया गया वॉइस वोट से पास करने का कि house was not in order, मतलब हाउस में चूंकि रकस क्रिएट कर हो चुका था और डिसऑर्डर था, इसलिए वॉइस वोट के साथ में उसको पास कर दिया गया।
लेकिन राइटर जो है उससे डिफर कर रहे हैं। नाउ नेक्स्ट क्या है, next writer, what writer is saying is that जो फंक्शनिंग थी राज्यसभा की वो सही नहीं थी। इस तरीके से हंगामा होना, बिल फाड़ देना और टेबल्स पे चढ़ जाना, दैट इज़ नॉट गुड। और ये भी जो अपोजिशन मेंबर है उसको भी ध्यान रखने की ज़रूरत है कि इस तरीके का रकस जो है पार्लियामेंट में क्रिएट ना हो। सो दैट इज़ रिगार्डिंग जो राज्यसभा में क्रिएट हुआ। नाउ ये जो एडिटोरियल है ये भारत चाइना का uh, के ऊपर है कि भारत चाइना के जो रिलेशन है उससे रिलेटेड है एंड बीजिंग के रिलेटेड है। एम के नारायणन है इसके राइटर, ये फॉर्मर नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र है। सो बेसिक पॉइंट्स है, सिमिलर पॉइंट्स है, मैं इसको नहीं हम करेंगे क्योंकि हम ऑलरेडी भारत चाइना के बीच में बहुत बातें कर चुके हैं। We have discuss a lot already, we know कि लद्दाख में कहाँ पे क्या हो रहा है, किस तरीके से भारत और चाइनीज़ आर्मी के बीच में बातचीत चल रही है, और इंडिया ने ब्लेम लगाया था कि चाइना भारत के एरियाज़ में इंक्लूड करना चाहता है, चाइना ने काउंटर क्लेम किया था। उसके बाद हमें ये मालूम है कि किस तरीके से एस सी ओज़ की मीटिंग हुई। एस सी ओ में पहले डिफेंस मिनिस्टर की मीटिंग हुई भारत और चाइना के, देन uh, उसके बाद एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर्स की मीटिंग हुई। एस सी ओ मतलब शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन सितंबर में कहाँ पे हुई थी, रशिया में। उसके बाद पांच बिंदुओं पे सहमति बनी थी। तो ये सारी चीज़ें हैं। और विवाद क्या है, विवाद पुराना चला आ रहा है 1962 में जो लड़ाई हुई थी उससे पहले से। So we are not going to talk again on this. अगर आप और इसमें जानना चाहते हो तो कोई भी पुराना वीडियो इस चैनल पे देख सकते हैं, तो आपको भारत चाइना के इशू के बारे में क्लियर हो जाएगा। इस पे हम बात करेंगे। ये है, ये भी इंटरनेशनल रिलेशन से रिलेटेड है, लेकिन ये है मॉस्को को इनको इंक्लूड करते हुए। क्या है इसमें, इसमें सेम चीज़ बात कही गई है कि भारत जो है रशिया में एक कावकाज 2020 नाम का एक्सरसाइज होना था और इस इस एक्सरसाइज ने भारत ने पुल आउट कर लिया है, क्योंकि यहाँ पे शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के बारे बाकी जो स्टेट्स हैं, मेंबर्स हैं, वो भी पार्टिसिपेट करने वाले थे, इसमें चाइना भी था, तो भारत ने इससे पुल आउट कर लिया था कोरोना का एक्सक्यूज़ देके। नाउ राइटर ये कह रहे हैं कि भारत और चाइना के इस लड़ाई के टाइम पे रशिया ने खुल के कोई सपोर्ट नहीं किया है, बट राइटर का ये कहना है कि रशिया बैकडोर से एक डिप्लोमेटिक जो रोल है अच्छा वो प्ले कर रहा है एंड इंडिया को इसका वेलकम करना चाहिए। नाउ ये अभी जो मैंने आपको बताया कि जिस तरीके से शंघाई कॉपर एस सी ओ की मीटिंग हुई रशिया में, मॉस्को में, वहाँ पे भी रशिया की तरफ से डिप्लोमेटिक एक्शन लिया गया एंड ये कोशिश किया जा रहा है कि भारत और चाइना के बीच में शांति हो। और फिर ये भी कह रहे हैं कि सितंबर में बारह इंडिया और रशिया का नेवल एक्सरसाइज जो है बाय एनुअल नेवल एक्सरसाइज इंदिरा, वो कहाँ पे होने जा रहा है, अंडमान और निकोबार में हुआ, तो इसकी भी बात जिक्र की है। और फिर ये कह रहे हैं कि नवंबर में हेड ऑफ द स्टेट्स की जो हेड ऑफ द गवर्नमेंट की मीटिंग भारत में होनी है। सो भारत और रशिया के बीच में बहुत ही सुदृढ़ संबंध है। लेकिन ये ये पॉइंट ये कह रहे हैं कि जिस तरीके से क्वाड की मीटिंग हुई, क्वाड की मीटिंग भारत में थी लेकिन उसको टोक्यो में कर दिया गया, और भारत एक नए फ्रंट पे भी काम कर रहा है कि एक नई ग्रुपिंग बनाने की कोशिश कर रहा है जिसमें भारत अमेरिका इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया और जापान हो, ये एक क्वाड के नाम से एक नया इंस्टीट्यूशन या ऑर्गेनाइजेशन भारत डेवलप करने की, उसका पार्ट बनने की कोशिश कर रहा है। तो ये दोनों दोनों विरोधाभास हैं, रशिया और अमेरिका एक तरीके से एंटी टाइप के हैं, लेकिन ऑथर का ये कहना है कि जीरो सम गेम ये नहीं होना चाहिए कि अगर हम रशिया से बात करेंगे तो अमेरिका से बात नहीं कर सकते हैं। और रशिया भी इसी चीज़ पे बात करता है, वो चाइना से भी बात करता है और इंडिया से भी अच्छे संबंध रख, रखने की कोशिश करता है। तो भारत को भी ये चीज़ करनी चाहिए, क्वाड का भी मेंबर रहे और रशिया के साथ भी रहे। फिर इन्होंने जो जिक्र किया है, जो सोची में इनफॉर्मल समिट हुआ था 2018 में भारत और रशिया के बीच में, और फिर व्लादिवोस्तोक में मीटिंग हुई थी 2019 में, तो वहाँ पे कई करार किए गए थे। और फिर ये राइटर बात कर रहे हैं चाइना और रशिया के रिलेशन के बारे में, तो वो ये कहते हैं कि चाइना जो है रशिया का एक इम्पोर्टेंट पार्टनर है और अमेरिका को टैकल करने के लिए रशिया ने चाइना के साथ बेहतर और पार्टनरशिप अपनी बढ़ाई है, जो रिलेशन है वो इंक्रीज़ किए हैं। और ये भी आपको मैं बता दूं कि जब रशिया पे सैंक्शन लगाया था वेस्टर्न वर्ल्ड ने, अमेरिका ने, तो चाइना ने एक डील की थी कई सालों, मल्टी ईयर्स डील की थी रशिया के साथ में, जहाँ पे ये कहा था कि रशिया की ऑयल और नेचुरल गैस चाइना उसको खरीदेगा, जैसे कि चाइना की इकोनॉमी में पैसा जाए। ये हुआ था जब उस पर सैंक्शन इम्पोज किए गए थे, रशिया के सामान, रशिया से सामान खरीदने में पाबंदी लगाई गई दी गई थी, तो चाइना ने उसकी हेल्प की थी। तो रशिया जो है इसलिए चाइना से अच्छे संबंध रखना चाहता है। इसके अलावा भी स्ट्रेटजिक पार्टनरशिप है और इकोनॉमिक पार्टनरशिप है रशिया और चाइना के बीच में, तो रशिया उसको कंटिन्यू रखेगा, चाइना से, चाइना के साथ में अपने रिलेशनशिप कंटिन्यू रखेगा, क्योंकि वेस्ट, वेस्टर्न वर्ल्ड और अमेरिका को चेक में रखने के लिए। तो भारत को अपनी स्ट्रेटजी डिसाइड करनी पड़ेगी, ये जानते हुए कि जो रशिया है वो एंटी चाइना नहीं जा सकता है। तो भारत को ये क्लियर रहे कि भारत देन क्या कर सकता है, भारत भारत ये कर सकता है कि रशिया से के माध्यम से डिप्लोमेटिक टर्म्स में और बातचीत के माध्यम से इस इशू को सॉल्व करने की कोशिश करे, ऐसा राइटर का मानना है। और ये भी ये कह रहे हैं राइटर कि इंडिया, रशिया, जापान का एक ग्रुपिंग, अलग टाइप की ग्रुपिंग के बारे में भी सोचा जा सकता है, क्योंकि जो व्लादिवोस्तोक है वो एक्सट्रीम ईस्ट है रशिया का, रशिया रशिया के पूर्वी भाग में एकदम जापान के पास एरिया है ये। तो इस तरीके से भारत ये एक नए ग्रुपिंग इंडिया, रशिया, जापान की ग्रुपिंग, ट्राइलेटरल ग्रुपिंग के बारे में सोच सकते हैं। फिर राइटर का ये कहना है कि जो चेंजिंग ग्लोबल ऑर्डर है, इस चेंजिंग ग्लोबल ऑर्डर में जहाँ पे कि अमेरिका और चाइना दो इंपॉर्टेंट पावर है, ऐसे में मॉस्को के साथ मिलके, रशिया के साथ मिलके भारत अपने संबंधों को बेहतर करे और एक नई स्ट्रेटजिक पार्टनरशिप या एक नया अल्टरनेटिव देने का प्रयास करे। तो this is the this is regarding the international relation.
फिर हम बात करेंगे भारत और जो अब्राहमिक अकॉर्ड्स हैं। क्या है अब्राहमिक अकॉर्ड, ये भी मैं कई बार बात कर चुके हैं। इसमें है कि यूएई के साथ में इसराइल की डील हुई, फिर बहरीन के साथ में डील हुई। क्या डील हुई? डील हुई कि इनके बीच में जो डिप्लोमेटिक रिलेशन है उनको नॉर्मल किया जाए और इसके तहत में जो फ़्लाइट्स है, व्यापार है, वो नॉर्मल हो जाए। क्या दिक्कत थी? दिक्कत ये थी कि जो वॉर हुआ था 1967 में इसराइल और अरब कंट्रीज़ के बीच में, उसके बाद से डिप्लोमेटिक रिलेशन ख़राब थे और पैलेस्टाइन के इशू पे भी डिप्लोमेटिक रिलेशन ख़राब थे। तो उसके बाद से ये कोशिश हो रही थी कि किसी तरीके से इनमें समझौता हो जाए। सो डोनाल्ड ट्रंप के कोशिशों के, जो अमेरिकन प्रेसिडेंट है, उनकी कोशिशों से इसराइल और यूएई और बहरीन के बीच में समझौता हो गया। और then right what writer is saying, writer ये कह रहे हैं कि इसकी वजह से, जो मैं ऑलरेडी कई बार आपको बता भी चुका हूँ कि दो, दो पहल, दो तरीकों से किसी भी चीज़ को देखना चाहिए। जो भी न्यूज़ है दो तरीके से देखिए। जो वर्ल्ड की न्यूज़ है उसमें ये देखना है कि क्या न्यूज़ है वो। फॉर एग्जांपल समझौता हुआ ना, इंडिया का क्या हित है वो हमें देखना है। तो इंडिया के हित के बारे में मैं आपको बता चुका हूँ पहले भी, आई विल रिपीट अगेन कि जो गल्फ़ कंट्रीज़ है और इसराइल है, दोनों ही इंपॉर्टेंट पार्टनर्स है, इंपॉर्टेंट स्ट्रेटजिक पार्टनर है भारत के। इसराइल के साथ में डिफेंस सेक्टर में, एग्रीकल्चर सेक्टर, बाकी सेक्टर्स में बहुत अच्छा भारत के व्यापार भी है और गल्फ़ में हमारे काफ़ी लोग काम करते हैं। तो गल्फ़ में काफ़ी पैसा भी रेमिटेंस के रूप में आता है, करीब 80 लाख लोग गल्फ़ एरियाज़ में काम करते हैं। तो भारत के लिए दोनों एरियाज़ इंपॉर्टेंट है। तो उन दोनों के बीच में शांति बनी रहे तो ये बहुत अच्छी बात है, लेकिन इसका ड्रॉबैक भी है। ड्रॉबैक क्या है? ड्रॉबैक ये है कि जब इसराइल और यूएई और अरब कंट्रीज़ में समझौता होगा तो ईरान उनका कॉमन दुश्मन हो जाएगा और जो फंडामेंटलिस्ट हैं, for example Hezbollah and all this organisations, terrorist organisation, वो सॉफ्ट टारगेट बना लेंगे गल्फ़ एरियाज़ को। तो इसराइल और बाकी जो ऑर्गेनाइज टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनकी लड़ाई शिफ्ट हो जाएगी गल्फ़ में भी। क्यों? क्योंकि इसराइल के जब व्यापार बढ़ेगा, उनका सेटअप बढ़ेगा, तो उसको निशाना बनाने के लिए गल्फ़ कंट्रीज़ में वो अपना वॉर लेके जा सकते हैं जो फंडामेंटलिस्ट हैं। तो उससे भारत को नज़र रखनी पड़ेगी। दूसरा ये ध्यान देना होगा कि जो इसराइल है वो काफ़ी एडवांस है कई चीज़ों में, तो वो गल्फ़ कंट्रीज़ में सप्लाई करने लग जाएगा, इकोनॉमी मटेरियल सप्लाई करेगा, जो डिफेंस सेक्टर में काफ़ी सप्लाई उनकी बढ़ जाएगी। तो इससे भारत का हित जो है वो भी अफेक्ट हो सकता है, क्योंकि भारत के लिए भी वो एक अच्छा मार्केट है। तो उस मार्केट पे इसराइल जब घुसेगा तो इसराइल भारत का मार्केट उस पर अफेक्ट होगा। सो इन दो तीन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए भारत को अपनी नई स्ट्रेटजी बनाने की ज़रूरत है और ये ज़रूरी है कि शांति वहाँ बने रहे, लेकिन इकोनॉमिक इंटरेस्ट इन दोनों चीज़ों से जो मैंने आपको बताया वो भी भारत को नज़र में रखने की आवश्यकता है। फिर ये राइटर ये कह रहे हैं कि दुबई में भारत का बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट या बहुत बड़ा स्टेक है। किस सेंस में है? वहाँ के जितना टूरिज़्म है, फ्री इकोनॉमिक जोन्स हैं, वहाँ पे भारत के लोगों ने इन्वेस्ट कर रखा है दुबई में काफ़ी, दुबई वगैरह में काफ़ी इन्वेस्टमेंट कर रखा है। इनफैक्ट सेकेंड हाउस बना रखा है लोगों ने। सो ये कंसर्न है which writer has raised over here.
ये है, बाकी एक इसमें है इसके रिलेटेड, लॉज के रिलेटेड, जो लेबर लॉज है उसके रिलेटेड। ना लेबर लॉज के रिलेटेड मैं एक सेपरेट वीडियो बना के डाल रहा हूँ, आप उसको देखेंगे, उसको हम छोटा छोटा रखेंगे उस वीडियो को, उस वीडियो को छोटा वीडियो रहेगा, उसको आप समझ सकते हैं। ये तीन लेबर लॉ पास हुए हैं, तो इन तीनों का मैं सेपरेट वीडियो डालूंगा ताकि आप कभी भी उसको देख सकें न्यूज़पेपर से अलग। नाउ लेट्स सी और हमारे क्या है, और है navy first women airborne tacticians. तो ये इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, ये कुमुदिनी त्यागी सब लेफ्टिनेंट और दूसरी है रिति सिंह कोची में। ये पहली वुमेन बनी है एयरबोर्न जो हैं ये कॉम्बिटेंट्स, तो इनका नाम याद रहे, कहीं प्रीलिम्स में आ सकता है। बीटेक किया इन्होंने और इंजीनियरिंग के बाद में इसको ज्वाइन किया हुआ है। सो चूँकि first in among the women है, so this can be asked somewhere, तो आपको इनका नाम याद रहे। दूसरा नेक्स्ट है भारत बंद है फार्मर्स का, किसके विरोध में, एग्रीकल्चरल्स के विरोध में। तो 25 तारीख को है वो, तो 25 तारीख तक आई होप कि आप एग्रीकल्चरल बिल्स के बारे में आपको जानकारी अच्छी हो जाएगी। ये F C R A bill से रिलेटेड है ना, F C R A bill से रिलेटेड ये भी मैंने अलग एक वीडियो बना दिया है, छोटा वीडियो बना दिया है, आप उसको देखिए, वो भी मैं आज ही डाल दूंगा। तो उसमें आप सेपरेट वीडियोस आप देखेंगे और उसको आप रख लेंगे तो आप कभी भी उसको एफ सी आर ए के लिए आप प्रेफर कर सकते हैं। ओके, सो इंडिया चाइना के बीच में छठे राउंड ऑफ टॉक्स, तो मैंने अभी आपको बताया कि सिक्स राउंड ऑफ टॉक्स शुरू हो गई है और इसमें जो भी डिसीजन आएगा that will have to see. ये मैंने आपको बताया था कि जो फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स है उसके तहत में पाकिस्तान का एक्शन जो है छब्बीस ग्यारह में जो एक्शन लिया है उसको देखा जाएगा, उस that is under scanner and that will be evaluated कि पाकिस्तान ने इनफ एक्शन लिया है या नहीं लिया है। फिर ये भी एक न्यूज़ है महिलाओं से रिलेटेड कि जो रफाल है, रफाल में वुमेन फाइटर पायलट को भी ट्रेन किया जा रहा है कि वो भी रफाल को हैंडल कर सके। रफाल आपको मालूम होगा कि हमने उसको लिया था। So that is another news. And apart from that we have some international news है हमारी, उसके है श्रीलंका से रिलेटेड है। मैं आपको बता चुका हूँ कि वहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन नया बनाने की कवायद चल रही है। एंड uh, ये एक न्यूज़ है, whales lie stranded on a sand bar near Strahan Australia. तो वहाँ पे ये पाए गए हैं ढाई सौ दो सौ पचास वेल्स हैं, उनको रेस्क्यू किया गया है ऑस्ट्रेलिया में। उसके अलावा we have the business news. Business news में हम जीएसटी वगैरह पर ऑलरेडी बात कर रहे हैं, आज कुछ there is nothing important exam perspective से। ओके, ये एक न्यूज़ है कि चाइना से जो इंपोर्ट है हमारा 28% गिर गया है अप्रैल से अगस्त के बीच में, बट मोस्टली ये इंपोर्ट में कमी आई है because of the corona.
And next is sports news. Sports news में आईपीएल चल रहा है और एक ये बबल में खेला जा रहा है। कल एक एडिटोरियल भी था एयर बबल, जो ये बायो बबल है उसके ऊपर। बायो बबल का जिक्र मैंने तीन चार दिन पहले किया था, तो उससे रिलेटेड एक एडिटोरियल भी कल हिंदू में ही था। सो वो बायो बबल मैं आपको बता चुका हूँ किस तरीके से सभी को सिक्योर किया जाएगा, मिलने नहीं दिया जाएगा और जो जहाँ पे है उससे ही होगा। तो मैंने आपसे ये क्वेश्चन भी पूछा था, तो मैं अभी ये फिर आपको रिपीट करता हूँ कि जो जो नया ये सेटअप है, फॉर एग्जांपल आईपीएल हो या बाकी जो स्पोर्ट्स हो, जो नया सेटअप है, बायो बबल है या खाली स्टेडियम है, इन सब के रिलेटेड जो साइकोलॉजिकल इफेक्ट है जो जो स्पोर्ट्स पर्सन पे पड़ रहा है, तो do you think there will be a psychological effect और effect in the performance of sports persons in in the current context? Current context क्या है, तो उसमें आप लिखेंगे कि भाई बायो बबल क्या है और क्या क्या प्रोविजंस हैं। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि स्पोर्ट्स में बहुत ज़्यादा स्कोप नहीं होता है क्वेश्चंस का, तो ये बहुत बड़ा स्कोप है और कहीं भी आप एग्जाम में जा रहे हैं तो इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आएगा। मेरा पॉइंट ये है कि जो करंट सर्कमस्टेंसेस हैं, जिस सर्कमस्टेंसेस में स्पोर्ट्स खेला जा रहा है, चाहे यूएस ओपन टेनिस का टूर्नामेंट हुआ हो, चाहे जो आईपीएल खेला जा रहा है या जो टेस्ट मैच खेले गए, इस करंट चेंजिंग एनवायरनमेंट में do you think this is going to be the future for quite some time, and do you think will there be any psychological effect और will there be any performance dip? तो आप इस पे लिखेंगे, बात करेंगे आप क्या क्या प्रोविजंस हैं, क्या बायो बबल होता है, है और इन सब चीज़ों पे बात करते हुए, और आप ये भी बात करेंगे अगर आप आईपीएल देख रहे होंगे तो उसमें सिमुलेट किया जा रहा है, आवाज़ सिमुलेट किया जा रहा है, क्राउड सिमुलेट किया जा रहा है। फिर आप देखेंगे टेक्नोलॉजी का सहारा ले रहे हैं कि एक ओवर होने के बाद में या सिक्स या फोर लग रहा है तो आप देखेंगे स्क्रीन पे व्यूअर्स दिखाए जा रहे हैं। तो ये टेक्नोलॉजी के बारे में भी आप बात करेंगे कि how technology is playing the role, तो आप उसमें ये बात कर सकते हैं क्या ये ये फ्यूचर होने वाला है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप थोड़ा सा इस पर रिसर्च करिए और फिर आप इसका आंसर लिखिए। टेक्नोलॉजी में भी लिखिए, बायो में लिखिए, आप जिस तरीके से सोशल डिस्टेंसिंग वगैरह किया जा रहा है उसमें लिखिए। फॉर एग्जांपल क्रिकेट में ये है कि आप बॉल पे स्लाइवा नहीं लगा सकते हैं, तो ये सभी प्रोविजंस हैं अलग अलग जो आपको पता होने चाहिए। और इसी से हो सकता है प्रीलिम्स के भी क्वेश्चंस आ जाएँ या हो सकता है मेंस में तो हंड्रेड परसेंट आना ही आना है। सो, आप इस क्वेश्चन का आंसर देंगे। So that's all friends for today's current affairs and analysis. आपको मैं याद दिला दूँ, दो अलग वीडियो मिलेंगे आपको, एक एफसीआरए बिल पे और जो अगला होगा वो होगा जो ये लेबर लॉज हैं उनके अलग वीडियो बना के मैं डाल रहा हूँ, ताकि आप उन्हीं टॉपिक के लिए उन, उन वीडियो को रेफर करिए। सो that's all. और जो भी हमारे नए लोग जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे, कमेंट करेंगे।